प्रडाम उमीद करती हूँ आप सभी स्वस्त और सुरक्षित होंगे दोस्तों दो-तीन दिन पहले रवी किशन जी ने संसद में अपनी आवाज उठाई थी ड्रक्स के बड़े ही तेजी से पैर पसानने को लेकर फिल्म इंडस्ट्री में उन्होंने आवाज क्या उठाई एकदम से हंगामा मजगया कोई कहता है थाली में छेद कर रहा है तो कोई पूरी की पूरी भोशपूरी इंडस्ट्री पर ही उंगली उठा रहा है मैं कहती हूँ कि अगर इंडस्ट्री में कुछ सुधारने की कोई कोशिश कर रहा है या उसके लिए मांग कर रहा है तो इसमें गलत क्या है फिलाल पूरा विश्व जया जी के बातों का जवाब दे रहा है हो सकता है उनकी मजबूरी होगी लेकिन मैं फिलाल अनुभव सिनहा जी के बातों का विरोध करने आई हूँ जो उन्होंने भूचपुरी फिल्म इंडास्ट्री के लिए नंगा नाच शब्द का प्रयोग किया उस बात का जवाब देने आई हूँ अनुभव जी आपको आपकी हालिया प्रदर्शित फिल्म थपड को लेकर जानते हैं हम लोग और काफी ऐसा भी सुना है कि आप महिला शशक्ती करण को लेकर काम करते हैं या उसके लिए लगे रहते हैं फिर आपने इस तरीके का शब्द कैसे यूज़ कर लिया आप तो अपने मात्र भाषा को ही काली दे रहे हैं जहां तक मैंने सुना है कि आप बनारस से बिलॉंग करते हैं और आपकी जो कंपनी है उसका नाम भी आपने बनारस मीडिया वक्स रखा हुआ है बड़ा गर्भ भी होता है कि आप हमारे शेत्र से आए एक अनुभवी एक बड़ा नाम लेकर आज वेल स्टाप्लिश्ट है लेकिन मैं आपको आपकी जानकारी के लिए बता दू कि गुमनाम भोश्पुरी इंडस्ट्री को किसी ने पहचान दिया दिन रात खट कर खून पसीना बहा कर एक वजूत दिया तो वो हैं एक छोटे से जगे से आए रवी किशन जी भोशपुरी सिनमा ने बिना किसी सरकारी मदद या भोशपुरी शेत्रों से आए लोग कि बिना किसी मदद के भोशपुरी ने अपनी एक अलग पहचान बनाई है एक अलग नाम बनाया है अपना वजूद बनाया है लेकिन अच्छी अच्छी फिल्मों को भी हमारी भोचपुरी इंडास्ट्री ने दिया है जिसके बदॉलत भोचपुरी सिंवा वचपुरी के कलाकारों का उनकी वज़े से मान है आपकी इंडस्ट्री में आपकी बॉलिवूड इंडस्ट्री में कई लोग चुनाव लड़ने जाते हैं और जमानत तक नहीं बच पाती है हमारी इंडस्ट्री ने दो-दो सांसत दिये हैं दुनिया आपके बॉलिवूड इंडस्ट्री की सचाही देख रहा है चाहे वो सुसाइड हो, हत्याकांड हो, या ड्रक्स मैटर हो सब कोई सब कुछ जानता है और वही कहते हैं कि आप करें तो सब कुछ अच्छा और हम करें तो गंदे हैं वाह, क्या बात है अनुभव जी, आपको लोग बुद्धी जी भी जानते थे पर आप बेशक अच्छा काम करें, हमारी इंडस्ट्री के लिए भी पर दूसरों ने जो किया है, उसकी निंदा ना करें, उसको गलत ना बोलें आपको हक है भुजपुरी के लिए अच्छा काम करने का, अच्छे गाने बनाने का पर एक बात पूछें, आप तब कहां थे, जब भुजपुरी की वैसी स्तिती नहीं थी आज जब भुजपुरी के दिगजों ने काम करकर, मेहनत करकर भुजपुरी इंडस्ट्री को उस लाइक बना दिया तो आज आप जुम्मा जुम्मा चार दिन से आए और भुजपुरी पर उंगली उठा रहे हैं जब भुजपुरी का वैवसाई करण हो गया, जब भुजपुरी की रेकवरी जाने लगी अगर आप उस समय कुछ किये होते हमारी भुजपुरी इंडस्ट्री के लिए जब कोई नहीं था, जब भुजपुरी बहुत ही गंदे स्थिती में थी तब मैं आपको साधुवाद देती, कि आपने बहुत अच्छा काम किया बस आप तो हमेशा से नेगेटिव बात करते आए हैं आप पिछले दस सालों से मोदी जी के भी खिलाफ हैं कि मोदी जी की गवर्मेंट ना आए पर हुआ क्या? उनकी ही सरकार चल रही है ना? इसलिए अनुभव जी आपसे करबध प्रातना है कि भोशपुरी इंडस्ट्री जिससे लाखों लोगों की रोजी रोटी चल रही है या 28 करोड भोशपुरी भाशियों का जो प्रतिनिद्व कर रहा है उसके लिए आप गलत ना बोलें प्लीज और आपने जो कहा है उसके लिए आप खेद प्रकट करिए आज जो रवी किशन जी ने अपना नाम बनाया है वो नंगा नाच करके नहीं बनाया है हमने या अन्य कलाकारों ने जो अपना नाम बनाया है वो नंगा नाच करके नहीं बनाया है सबसे पहले आप अपनी इंडस्ट्री को देखें उसमें जाकिए उसके बाद किसी और पे उंगले उठाइए यही कहूंगी निंदा तब करिए जब आप उस काबिल हों आपकी इंडस्ट्री में भोजपुरी इंडस्ट्री से जादा नंगा नाच होता है प्लीज इस बात का ध्यान रखें धन्यवाद झाल